Hello students, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Amplitude Studies 2.0 में। देखिए, फर्स्ट की ये नेक्स्ट क्लास है और पिछली क्लासेस में हम डिफरेंट डिफरेंट जो एंगल को रिप्रेजेंट करने के सिस्टम्स होते हैं, चाहे वो सेक्साजेसिमल सिस्टम हो, चाहे वो सेंटेसिमल सिस्टम हो, चाहे वो सर्कुलर सिस्टम हो, तीनों के बारे में डिटेल्स भी देख ली थी और कैसे कन्वर्जन करना है इसके लिए भी फॉर्मूले हमने निकाल लिए थे। आज हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं और क्वेश्चंस जो हैं ध्यान से समझिएगा आप। पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो लिंक में जाकर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है मैंने प्लेलिस्ट का, एक ही प्लेलिस्ट को क्लिक करके आपके पास क्लासेस सारी आ जाएंगी। आप नंबर वन को प्ले कर दीजिए, सारे अपने आप प्ले होते चले जाएंगे और आप अपने साथ साथ नोट्स भी बनाते जाएं वीडियो को पॉज करते करते। तो जब सबने सारा पीछा का पढ़ रखा है तो आज का वीडियो ये आगे देख सकते हैं। देखिए, हम आज के वीडियो में जो है वो रेडियन से डिग्री में कन्वर्जन करना सीखेंगे। आ, सारे क्वेश्चंस हमारे उसी बेस पे होंगे। कुछ शुरू के क्वेश्चंस आसान होंगे जिनमें कि पाई भी रहता है और जिनमें पाई नहीं रहता है तो फिर उनको कन्वर्ट करने में फिर हमें डिग्री, मिनट और सेकंड्स का भी इस्तेमाल करना पड़ जाता है। तो वो चीज़ें भी हम आज के वीडियो में देखेंगे, तो वीडियो को ज़रा सा भी स्किप मत करिएगा। साथ ही साथ चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको न केवल पढ़ाई बल्कि आपके पॉलीटेक्निक से रिलेटेड कई सारे एस्पेक्ट्स पे आपको नॉलेज मिलती है। बाद में जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की भी जो संभावनाएं होती हैं वो भी हम अपने चैनल पे बताते हैं। साथ ही साथ जो टॉपर्स बच्चे रहे हैं, उनके जो जॉब कर रहे हैं आजकल, उन्होंने किस तरह से पढ़ाई करी, किस तरह से जॉब सर्च करी, क्या उन्होंने अपने कैरियर को दिशा कैसे दी, तो वो चीज़ें भी हमारे चैनल पे मौजूद हैं। आप जा कर के what toppers से नाम की प्लेलिस्ट देख सकते हैं। तो उनके एक्सपीरियंस जानने से आपको अपने भविष्य के लिए जो सीढ़ी तैयार करनी है, जो एक मार्ग तैयार करना है, उसको उसके लिए दिशा निर्देशन ज़रूर मिलेगा। तो बहरहाल पहला क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं, कन्वर्ट इनटू डिग्री, और ये पाई बाई सिक्स रेडियन लिखा हुआ है। यहाँ पे सी जो ऊपर लगा है, मैंने पहले भी आपको बताया था, सर्कुलर सिस्टम का पार्ट होता है। तो पाई बाई सिक्स रेडियन को आपने डिग्री में कन्वर्ट करना है। पाई लगे होने पे अच्छी बात ये होती है कि पाई अंदर से कट जाता है और उसके बाद हमारा जो है साफ़ सुथरा एक एंगल आ जाता है जो केवल डिग्री में होता है। फ्रैक्शंस अगर आएंगे तो फिर आपको उसे मिनट और सेकंड में भी चेंज करना पड़ता है। उस तरह के क्वेश्चंस टफ कतई नहीं होते हैं, लेकिन आप एक बार ढंग से समझेंगे तो फिर वो आपको बहुत आसान लगेंगे। बहरहाल यहाँ पर क्या है, कन्वर्जन के लिए हमें मालूम है pi radian is equal to one eighty degree ये होता है। मैंने कहा था जो चीज़ निकालनी हो उसे राइट्स में रखना चाहिए, और यहाँ पर देखिए डिग्री राइट में है ही है और डिग्री में ही हमें कन्वर्ट भी करना है। तो तो यहाँ पे ये बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है, pi degree, pi radian is equal to one eighty degree. तो एक रेडियन कितना होगा, तो ये वन एटी अपॉन पाई हो जाएगा। तो इसलिए हमारा जो पाई बाई सिक्स दिया हुआ है रेडियन वो कितने होंगे, तो इसी में पाई बाई सिक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो पाई बाई सिक्स से देखिए मल्टीप्लाई कर दिया है और ये सारे हमारे अब डिग्री में कन्वर्ट हो जाएंगे। बस पाई से पाई कटा, छः तीन अठारह, तो ये तीस डिग्री हमारा आंसर आ जाता है। तो जिस क्वेश्चन में पाई दिया रहता है वहाँ पे पाई से कटने के चांस आसानी से हो जाते हैं, तो इसलिए हमारा पूरा पूरा नंबर आ जाता है तीस, पैंतीस, चालीस जो भी आएगा, तो उससे हमारा क्वेश्चन आसान हो जाता है, हमें मिनट और सेकंड के चक्कर में नहीं पड़ना पड़ता है।
अब इसमें ऐसा भी है, अगर आप याद कर सकें तो one radian equal to one eighty by pi होता है, तो आप ये दो लाइनें न लिखें और सीधे याद कर लें कि ये मैंने यहाँ पे लिख रखा है कि रेडियन से डिग्री बनाने के लिए एक सौ अस्सी बटे पाई से गुणा कर देते हैं। तो अगर आप इतना कर लेते हैं तो ठीक है कि एक सौ अस्सी बटे पाई से सीधे पाई बाई सिक्स में एक सौ अस्सी बटे पाई से मल्टीप्लाई करेंगे आप और फिर उसका जो सॉल्व हो गया सीधे आंसर आ जाएगा। लेकिन इसमें फिर आपको रटना पड़ेगा कि रेडियन से डिग्री बनाने में ये करते हैं और डिग्री से रेडियन बनाने में पाई बाई वन एट्टी से करते हैं। अगर आपको इनमें कन्फ्यूज़न नहीं होता है, आपको पहले से याद है, आपने पढ़ रखा है या आप याद कर सकते हैं तो आप उस तरह से कर लें, कोई भी तरीका आप इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पे। एक दूसरा मेथड था जो मैंने फॉर्मूला ये कल बताया था आपको, D by ninety equal to two R by pi और is equal to G by hundred. इसमें भी अगर आप देखें यहाँ पर तो डी और आर, डिग्री और रेडियन में फ़र्क है, मतलब चेंज करना है तो यही वाला फॉर्मूला हम उठा लेते हैं। तो सेकंड मेथड हमने यहाँ पे कर रखा है, from equation number third as we know D by ninety is equal to two R by pi. इसमें आपका जो है रेडियन में आर की वैल्यू पाई बाई सिक्स दी है तो आर की जगह पाई बाई सिक्स रख लिया। अब इसको काट पीट के सॉल्व करेंगे तो आपका डी जो है वो थर्टी डिग्री आ जाता है। तो सेम आंसर यहाँ से भी आ जाता है। आप चाहें किसी तरीके से भी इसको परफॉर्म कर सकते हैं, सब तरीके सही माने जाएंगे। अब इसके बाद आगे चलते हैं हम कन्वर्ट इनटू डिग्री। ये आपका जो है वो टू पाई बाई थ्री दिया है, तो ये बिल्कुल पिछले जैसा क्वेश्चन है। मैं सजेस्ट करूँगा कि आप वीडियो को यहीं पे पॉज कर दें, आगे करना देखें और ख़ुद सॉल्व करके फिर यहाँ से आंसर चेक करें। तो हम देख लेते हैं इसे आगे। तो फिर से वही चीज़ इस्तेमाल करी हमने, pi radian is equal to one eighty degree, hence one radian is equal to one eighty by pi. तो टू बाई बाई थ्री के लिए टू बाई बाई थ्री यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, मल्टीप्लाई किया, सॉल्व करा, पाई पाई कट गया, तीन साठ ये बना, साठ दूना एक सौ बीस, तो एक सौ बीस डिग्री आंसर आ जाता है। अब यहाँ पे वही है कि सेकंड मेथड का भी प्रयोग किया जा सकता है, वही D by R is equal to D by ninety is equal to वाला फॉर्मूला, उसका भी प्रयोग कर सकते हैं आप कर सकते हैं, हमने तो करके नहीं दिखाया खैर। और पाई में अगर कोण लिखा है कोई तो रेडियन में ही होगा। जैसे मान लीजिए सपोज़ करें इसमें कर दें पाई बाई सिक्स को, ऐसे कर दें पाई बाई सिक्स को डिग्री में कन्वर्ट करो, तो अब आप ये नहीं सोचोगे कि ये रेडियन में दिया है कि ग्रेड में दिया है, ये हमारा पाई अगर लगा है तो रेडियन में ही दिया रहता है। पाई की फॉर्म में प्रश्न आसान होता है, ये तो हमने देखा अभी ऊपर, पर पाई ना हो तो निम्न प्रश्नों की सहायता से समझ सकते हैं। अब तो अब हम क्वेश्चन वो देखेंगे जिसमें कि पाई नहीं दिया है तो आपको डिग्री मिनट रेडियन तक बनाने पड़, वो सॉरी डिग्री मिनट और सेकंड भी बनाने पड़ जाते हैं, तो ऐसे क्वेश्चंस को हम देखेंगे। तो आइए चलते हैं फिर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारे पास, इसमें लिखा है कन्वर्ट इनटू डिग्री। मतलब कहने का यह है कि ये थ्री बाई फोर रेडियन दिए हैं और इसको डिग्री में कन्वर्ट करना है। तो देखिए तरीका तो वही रहेगा, लेकिन यहाँ पे पाई नहीं है तो अंदर सॉल्व होने पे पाई कटेगा नहीं और यही हमारे सामने प्रॉब्लम क्रिएट करेगा।
तो इसमें जो है वही लिखा है मैंने, भिन्नात्मक डिग्री आते हैं जिन्हें मिनट और सेकंड में भी परिवर्तित करके लिखना पड़ता है। तो ये चीज़ तो हमने अपने लिए लिख दी है, आप तो सीधे स्टार्ट करोगे कि pi radian equal to one eighty, hence one radian equal to one eighty by pi. तो थ्री बाई फोर जो निकालने हैं उसको हमने किया। इस तरह से करने पे ना कुछ याद नहीं करना पड़ता है। सिंपल यूनिटरी मेथड जैसे छोटी क्लास में सिक्स सेवन्थ में हम क्वेश्चन सॉल्व करते थे कि इतने मैंगो इतने के हैं तो ये चार मैंगो कितने के होंगे, तो उसमें लगाते थे कि हाँ भाई बारह मैंगो का रेट मूल्य इतना है तो एक का कितना होगा तो इतने का कितना होगा। तो बिल्कुल ऐसा लगता है कि छोटे पर की चीज़ें ही हम देख रहे हैं, कॉम्प्लिकेसी थोड़ी सी कम हो जाती है। और यहाँ पर हमने थ्री बाई फोर के लिए किया तो ये मल्टीप्लाई होकर के देखिए यहाँ पे forty five into three by pi आया। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात रख दी है तो ये सात ऊपर पहुँच गया है यहाँ पे। नॉर्मल कैलकुलेशन, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। इसमें अब हमने क्या किया है कि पैंतालीस और तीन और सात इनकी पहले पैंतालीस तीन की कर ली और फिर इसमें सात की कर ली, नौ सौ पैंतालीस आ गया तो ऊपर नौ सौ पैंतालीस अपॉन बाईस इतने डिग्री हैं। इनको थोड़ा सा हम होल फ्रैक्शन और मतलब होल नंबर और अलग फ्रैक्शन में अलग अलग कर लेते हैं। तो बाईस से नौ सौ पैंतालीस में हम डिवाइड कर लेते हैं, बाईस चक्कू अट्ठासी गया, बचा छः, यहाँ पे चौदह में से आठ गया छः और पाँच ले लिया हमने और, तो बाईस दूने चवालीस हो गया, बचा इक्कीस। तो बयालीस सही इक्कीस बटे बाईस, ये देखिए बयालीस सही इक्कीस बटे बाईस इतने डिग्री बन गए। अब इसका मतलब ये है कि बयालीस डिग्री तो पूरे पूरे हैं और इक्कीस बटे बाईस डिग्री अलग हैं जो कि एक्स्ट्रा हैं, फ्रैक्शंस में हैं। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, बयालीस डिग्री अलग प्लस इक्कीस बटे बाईस डिग्री अलग। अब हमें क्या करना है, ये तो नंबर पूरा जैसे पिछले क्वेश्चंस में था अलग आ चुका है, और जो बचा हुआ इक्कीस बटे बाईस डिग्री है जो है वो हमें कन्वर्ट करना है अब उसको मिनट्स में और सेकंड्स में। तो यही चीज़ यहाँ पे लिख दी है, होल डिग्री अलग कर लिए हैं। ये मैंने केवल आपके समझने के लिए लिखा हुआ है, इसको पेपर में लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। और अब हम फ्रैक्शन पार्ट को मिनट में चेंज कर देंगे। तो हमने क्या किया, एक डिग्री में हमारे पास साठ मिनट होते हैं, तो इक्कीस बटे बाईस डिग्री में कितने मिनट होंगे, तो साठ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे मिनट, ये डिग्री का इस प्लेस जो है वो इसकी जगह पे ये मिनट आ जाएगा। इसको सॉल्व कर लिया है, दो से देखिए काट दिया है, तो ये मिला करके इक्कीस गुणे तीस बटे ग्यारह यानी कि छः सौ तीस बटे ग्यारह मिनट आ जाते हैं। अब इसमें भी देखिए कि छः सौ तीस ऊपर ज़्यादा है, ग्यारह नीचे बड़ा है, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो है वो आ, कुछ मिनट्स पूरे हैं और कुछ फ्रैक्शंस में हैं। तो कैसे पता करेंगे, तो इसके लिए हमने क्या किया है कि छः तो छः सौ तीस में ग्यारह से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पर ये फिफ्टी सेवन पूरे आ जाएगा और थ्री ये रिमाइंडर बचा। तो हम इसे लिख सकते हैं fifty seven three by eleven, यानी कि सत्तावन मिनट तो पूरे पूरे हैं और तीन बटे ग्यारह जो है वो हमारे पास फ्रैक्शन में मिनट्स हैं। तो हम ये मिनट अलग कर लेते हैं। देखिए सत्तावन मिनट अलग कर लिए और तीन बटे ग्यारह मिनट ये प्लस करके लिख दिए। मतलब ये जो सही बटे में लिखा होता है उसका मतलब प्लस ही होता है, वो एक्स्ट्रा चीज़ है।
अब बयालीस डिग्री और सत्तावन मिनट अलग अलग हो चुके हैं तो ये होल नंबर में है तो इसको ये प्लस हटा करके हम सीधे बयालीस डिग्री सत्तावन मिनट कर सकते हैं। जैसे प्लस लगाया भी जा सकता है तो वैसे ही हटाया भी जा सकता है। और इधर तो थ्री बाई इलेवन सेकेंड बचा है, अब ये मिनट बचा है, इसको सेकेंड में कन्वर्ट कर देंगे। ठीक है ना, फ्रैक्शन पार्ट को सेकंड में चेंज कर देंगे। ये देखिए हमने ये समझाते हुए लिख भी दिया है ताकि आपको समझ में आए। आप इसे चाहें तो अपने नोट्स में लिखें या ना लिखें, ये केवल आपको समझाने के लिए है। अब यहाँ पर देखिए सॉल्व किया हमने, जब साठ से मल्टीप्लाई कर दिया सेकंड में कन्वर्ट हो गया, और यहाँ पर हमने जो है वो एक सौ अस्सी बटे ग्यारह। अब इसको जब डिवाइड किया है तो देखिए सेकंड से नहीं छोटी कोई क्वांटिटी नहीं होती है, और अब तक सेकंड बहुत छोटे भी हो चुकी क्वांटिटी है, तो इसलिए जब हमने यहाँ पर डिवाइड किया तो देखिए ये सोलह सही चार बटे ग्यारह आएगा वैसे तो, ठीक है ना। ये इसको जब हम डिवाइड किया यहाँ से तो आप देख रहे होंगे सोलह सही चार बटे ग्यारह, मतलब सोलह सेकंड तो पूरे हैं लेकिन और चार बटे ग्यारह फ्रैक्शन में है सेकंड। अब सेकंड से भी अगर कुछ छोटा होता होता यदि होता तो उस केस में हम उसे कन्वर्ट कर सकते थे उसी तरह से जैसे हमने ऊपर से किया, लेकिन ऐसी कोई चीज़ होती ही नहीं है, तो इसलिए हम अब चार बटे ग्यारह जो है वो छोड़ देंगे और केवल सोलह सेकंड ले लेंगे। तो उसी को सोलह सेकंड ले लिया है और साथ में अप्रॉक्स लिख दिया है लगभग लगभग, क्योंकि हमने कुछ चीज़ें इसमें से छोड़ दी है जो कि बहुत छोटी थी, नेग्लिजिबल थी, तो उसको हटाने का कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता है। अब ये प्लस भी हटा करके अब हम इसको सिंपली लिख सकते हैं बयालीस डिग्री सत्तावन मिनट सोलह सेकंड। ये हमारे पास जो है वो डिग्री में कन्वर्ट हो जाता है, डिग्री मिनट सेकंड में, जो हमारा ये क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ था। तो देखिए लॉजिक से समझेंगे तो बहुत आसान है, कोई ऐसी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगर आप केवल इसे देखते हैं सरसरी नज़र से तो फिर ये आपको कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है। कोई भी चीज़ अगर समझ में नहीं आ रही है तो या तो वो आपने सही से जगह से नहीं पढ़ रहे हैं और या फिर आप अपने सही मन से नहीं पढ़ रहे हैं, तो दोनों तरह से प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए हमेशा जो है जिसकी बात समझ में आए सही टीचर चुनिए और पूरे मनोयोग से स्टार्ट करिए, क्योंकि एक बार अगर आपने हल्के उससे पढ़ लिया, सरसरी नज़र से पढ़ लिया और वो आपके दिमाग में फांस बन गई कि ये तो थोड़ा मुश्किल सा था, तो वो फिर ज़िंदगी भर नहीं निकलती, आपको वो चीज़ हमेशा फिर वो टफ लगती रहेगी। तो इसलिए पहली बार जब किसी पे करें प्रहार या किसी भी क्वेश्चन को पढ़ें या किसी भी चीज़ को समझें तो पूरे मनोयोग से पूरे एफर्ट्स डाल करके समझिए, आप देखेंगे कि आपके दिमाग में वो कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। लेकिन पढ़ना किससे है, कहाँ से है, कौन सी बुक, ये चयन करना सावधानीपूर्वक करना चाहिए। अगला क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन नंबर फोर है, कन्वर्ट इनटू डिग्री। तो यहाँ पर ये देखिए माइनस का थ्री बाई फोर, हमने पिछले क्वेश्चन में प्लस का थ्री बाई फोर था, यहाँ पे हमने माइनस का थ्री बाई फोर ले लिया है। तो माइनस चला का क्वेश्चन अगर आता है तो उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं होती है। देखिए सिमिलर टू लास्ट क्वेश्चन, इसमें माइनस साइन बाहर की ओर लगा रहेगा और एक ब्रैकेट के अंदर सारी कैलकुलेशन जो है वो पूर्ववत रहेंगी। तो पिछले ही क्वेश्चंस की कैलकुलेशंस को हमने शॉर्ट में लिख दिया यहाँ पे, सम स्टेप्स are. आप इसको पूरा करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए माइनस बाहर लगा हुआ है और यहाँ पर अंदर फिर एक सौ अस्सी बटे pi into three by four, वो दो तीन लाइन बाद जो एंग आया था। अब इसके बाद ब्रैकेट के अंदर इसको सॉल्व कर लिया है, फिर ये सही बटे में लिखा, डिग्री अलग कर लिया, मिनट अलग कर लिया, प्लस का साइन, और ये माइनस जो है बाहर ब्रैकेट के लगा रहेगा।
क्योंकि अगर ये नहीं लगाएंगे ना फिर ये माइनस अंदर चिन्ह पलटने लगेगा, तो वो चीज़ों से बचने के लिए ब्रैकेट ज़रूरी है लगाना। फिर इस डिग्री के देखिए मिनट्स बनाए हैं, मिनट्स के फिर उसको अलग करके सेकेंड्स बनाए हैं, और फिर वही माइनस जो है लास्ट में आगे लगा रहेगा और यही हमारा जो है वो आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से जो है वो ये क्वेश्चन प्रैक्टिस हमारी कंप्लीट होती है। इसमें हमने जो है वो रेडियन से डिग्री बनाने सीखे हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम डिग्री से रेडियन या और चीज़ें कन्वर्ट करना सीखेंगे। यही हमारे पास कन्वर्जन है कि डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम्स को डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम्स में कैसे कन्वर्ट किया जाएगा, कोण कोणों को किस प्रकार जो है वो चेंज किया जाएगा। उम्मीद करते हैं कि वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो उनसे भी जुड़ जाएं। मैंने पिछले वीडियोज़ में आपको उनसे जुड़ने के तरीके भी बताए हुए हैं। अब हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।